में के बाद स्वागत है आपका लोगसवाद चुनाव में समाजवादी पार्टी को मिली बंपर जीट से अखिलेश यादव गदगद हैं अखिलेश यादव अब उत्तर प्रदेश की राजनीती को छोड़कर केंद्रिय राजनीती के लिए जाने वाले हैं अखिलेश यादव समाजवादी पार्टी दफ्तर पर हुई बैटरक में कई बातों पर जो फैसला हुआ है उस पर उन्होंने करहल सीट छोड़ेंगे इस पर कहाए कि जल्द ही बताया जाएगा जो फैसला लिया जाएगा लेगिन ऐसे में सबसे बड़ा सवाल ही है कि आखिर यूपी में फिर नेता विपक्ष कौन होगा देखी रिपोर्ट लोगसभा चुनाव में अखिले शादों ने जिस रंडीती के साथ बंपर जीत हासिल की जिस प्लानिंग के साथ पार्टी को 5 सीट से 37 सीट पर पहुचाया अब उसी एनरजी के साथ वो सेंट्रल प्रॉलिटिक्स पर फोकस करने वाले हैं यानि अखिले शादों अब उत्तरप्रदेश की राजनीती को छोड़ कर केंद्रे राजनीती के लिए जाने वाले हैं मुझे खुशी है इस बात की कि जनता ने पीडिये पर और इंडिया गडवन्दन पर भरोसा किया और उसका परणाम ये हुआ कि जो लोग कहते थे कि डबल इंजिन की सरकार है जमीन पर जो चीज़ें नहीं दिखाए दी उसकी नाराज़गी देखने को चुनाओं में मिली उनके किलाब और उसी का परणाम ये है कि भाते जनता पार्टी बहुत बुरी तरहारी दरसल अखिले शादो कभी केंडर तो कभी प्रदेश की राजुनीती में दाव आजमाते रहे लेकिन इतनी बड़ी सफलता उन्हीं पहले कभी नहीं मिली अखिले शादो पाचवी बार सांसद बने है तीन बार कन्नौच से सांसद रह चुके हैं 2022 में करहल से चुनाव लड़कर जीता फिर आजमगर लोगसभा छोड़ दी थी एक बार फिर कन्नौच से सांसदी लड़ी अब अखिले शादो ने साफ कर दिया है वो करहल छोड कन्नौच के रास्ते दिल्ली की राजनीती में एक्टिव रही कि दरहे लोग के इपरी के कारकारता हूं से माचीद भी की बिलने का भी काम थिया और उन लोगों से मैंने कहा भी अब जब दो जेके से चुनाव मैं जी दिया हूं तो एक सीट छोड़नी पड़ेगी तो बहुत चल्दी में नहांस समा में अपना जो हमें सीट छोड़नी उसकी चानपरी देगी अब लोग त्या कर लेंगे फैसला यही होगी जिससे पार्टी को और भी बूती मिले पार्टी का ओप और गोट पड़ेगी ऐसे में सबसे बड़ा सवाल है अखिलेश के दिल्ली जाने के फैसले के बाद अब करहल सीट पर कौन लड़ेगा और यूपी में नेता प्रतिपक्ष का पद कौन संभालेगा इस पर भी चर्चाएं शुरू हो गई है सूत्रों के माने तो अब करहल सीट पर तेश प्रताव यादो चुनाव लड़ सकते हैं मैं यूपी में नेता प्रतिपक्ष का पद शियुपाल यादो संभाल सकते हैं। शियुपाल अब विधायक दल में सबसे वरिष्टतम सदस्य है। राम अचल राजभर जोकी अमबेटकर नगर से विधायक हैं उनके रास्ते भी नेता प्रतिपक्ष के लिए खुले हुए हैं। नेता प्रतिपक्ष पीड़े से ही बनाया जाए। जिसमें सबसे पहला नाम शियुपाल यादो का है। बाद में किसी और का और कुछ ऐसा ही मेसेज शियुपाल यादो की देते रही है। अगर ये देखा जाए तो समाजवारी पार्टी दो सो विधान सवार से जाजा जीती है। तो अगर आज नयत किता के अधार पर आगर बहुदlichen जन्ता पार्टी उत्तरपिदेश से इस्तीबात दे दें। और इस्तीबात करें चुनाव कराये जाए। तो फिर उत्तर पिदेश में अखिलेश यादव के अगवाई वाले समाजवारी पारिटी निश्चित उत्तर पिदेश में इस परस्ट बहुमत की सरकार बना लेगी अखिलेश यादव को पूरा यकीन है कि वो सेंट्रल पॉलिटिक्स में और बेहतर कर सकते हैं क्योंकि अगर इंडिया गठ मंधन में सहयोग्यों की भागेदारी को देखा जाए तो कॉंग्रस के बाद सबसे ज़्यादा सीट लाने वाले पार्टी समाजवादी ही है और पार्टी को इस मुकाम पर पहुचाने वाले अखिलेश यादव विडियर रिपोर्ट यूसेटी